दोज़र देरा में आइबल में स्पॉर्ट फिक्सिंग का आरोप जेलने वाली चेनल सूपर किंग्स को दो सार के लिए आइपल के टॉर्णमेंट से बैंड कर दिया गया था CSK के मैनेश्मेंट का स्पॉर्ट फिक्सिंग में नाम आया था और इसमें CSK के कप्तार MS धूनी का नाम भी उचला लेकिन 2018 में शौनदार वापसी करते हुए धूनी के धुरंदरों ने तीसरी बार IPL का खिताब अपने नाम किया धूनी ने हमेशा इस मसले पर चुप्पी बनाय रखी धूनी ने हमेशा से यही माना कि जुबान से जवाब देने से अच्छा है कि बल्ले से जवाब दिया जाए और ठीक ऐसा ही उन्होंने पिछले साल भी किया अब इस पूरे मुद्धे पर खुद धूनी अपनी कहानी बया करने वाले से जिहां मशूर डिरेक्टर कभीर बेदी के प्रडक्शन हाउस के जरी धूनी उनके और उनके टीम मेट्स का हालिया दिल बया करेंगे 20 मार्च को हट स्टार पर रिलीज होने वाले इस वेब सीरीज में खुद धूनी सबके सवालों का जवाब देते हुए दिखाई देंगे इस बावच जब कभीर बेदी से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि स्विवार ने पूरी टीम के मनोबल को ना सिर्फ गिराया बलकि उनकी निजी जिन्दगी भी इस वज़ा से काफी तनाव पून रही आपको बदा दे कि इस एक एपिसोड वाली सीरीज में धूनी खुल कर बोलते हुए दिखाई देंगे जो उनके वेक्तित्व से बिलकुल हट कर होगा बाग की खबरों के लिए देखते रही इन भारा तोडे